आजकल इतना ज़्यादा गर्मी पड़ रहा है कि लोग दोपहर में घर से बाहर निकलने के लिए नहीं सोच रहे हैं। लेकिन इतना ही गर्मी में ये लोग पैडल मार करके सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जा रहे हैं। एक तो ऐसे ही गर्मी पड़ रहा है, लेकिन जब भारी वज़न को लाद करके पैडल मारा जाता है तो और भी ज़्यादा एफर्ट लगता है, एनर्जी लगता है, जिससे इन लोगों को और भी ज़्यादा गर्मी लगता है। कोई छत ढो रहा है तो कोई प्रोडक्ट ढो रहा है, कोई आइसक्रीम बेच रहा है तो कोई रिक्शा चला रहा है। अभी मैं इसमें से किसी एक गाड़ी को इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कर देने वाला हूँ, जिससे ये फास्ट चलेगा और एफर्ट नहीं लगेगा, और फास्ट चलेगा तो इनका इनकम दो गुना तीन गुना बढ़ जाएगा, क्योंकि एक दिन में ये बहुत सारा टास्क कर पाएँगे। इसमें मेरे लिए एक चैलेंज ये भी है कि मैं इसको इतना सस्ता बनाऊं और इतना आसान बनाऊं ताकि लोग इसे देख करके अपनी गाड़ियों में लगा सके और अपने इनकम को बढ़ा सके। काफी देर ढूँढने के बाद मुझे एक ऑनर से एक गाड़ी मिल चुका है जो इस सब्जी मंडी में से सब्जी ढोने का काम करते हैं। रामू पाँच सौ रुपए, पाँच सौ रुपए, पाँच सौ रुपए। ये गाड़ी इतना ज्यादा हार्ड चल रहा है ना, इसका हैंडल कंट्रोल नहीं हो रहा है। यहाँ पर देखिए इसमें तीन चक्का लगा हुआ है और इसमें इसके दो पिछले चक्के में एक ही चक्का में चेन लगा हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं जब मैं पैडल को नचा रहा हूँ तो, तो एक ही चक्का नच रहा है, दूसरा चक्का नहीं नच रहा है, दूसरा चक्का ऐसे ही फ्री है। इसी के वजह से इसका हैंडल बहुत ज्यादा हार्ड चलता है, तो इसे चलाए होंगे उनको पूरा अनुभव होगा। काफी देर इसको ऑब्जर्व करने के बाद इसका डिजाइन मेरे दिमाग में सेट हो चुका है। अब जरूरत है इसमें सही प्रोडक्ट की। काफी प्रोडक्ट रिसर्च करने के बाद मैंने एक ऐसा किट खरीद लिया है जिससे इसको आसानी से इसमें फिक्स किया जा सकता है। अगर हम लोग नॉर्मल E-Rickshaw का मोटर यूज करना चाहे तो इसका सारा सिस्टम ही बदल देना पड़ेगा, लेकिन इसमें जो मोटर है उसमें है गियर जो आसानी से इसके अंदर फिक्स किया जा सकता है बिना बहुत ज्यादा बदलाव किए। ये मोटर और इसमें जितने भी किट हैं वो सारे मात्र 7,200 में ही मिल गए हैं। हालांकि इसमें चार्जर और बैटरी नहीं है, मुझे बैटरी और चार्जर अलग से लगाने पड़ेंगे। इसमें इस मोटर को फिक्स करने के लिए लोहे का कुछ इस प्रकार से हमने फ्रेम तैयार कर लिया है जिसमें मोटर को आसानी से फिक्स किया जा सकता है। और यहाँ पर रिक्शे के इस वाले भाग में मैं रख करके और इस पर मोटर फिक्स कर दे रहा हूँ और इसको वेल्डिंग कर दे रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरा तरह से फिक्स हो चुका है। अब इसके पुराने वाले चेन को निकाल करके इसमें मोटे वाले चेन को मैं लगा दे रहा हूँ। हैंडल में से ये वाला हिस्सा निकाल करके मैं इलेक्ट्रिक वाला थ्रोटल लगा दे रहा हूँ और इसमें मैं कंट्रोलर लगा करके और सारे कनेक्शन को सही सही कर दे रहा हूँ। इसे कनेक्शन करना बहुत आसान है, सिंपली कलर कोड को समझ करके हम लोग आसानी से इसको कर सकते हैं। फाइनली ये गाड़ी इलेक्ट्रिक में बदल चुका है। अब यहाँ पर देखने वाली बात है कि ये कितना ज्यादा वजन लेकर के एक जगह से दूसरे जगह जा सकता है। इसको बदलने के लिए मात्र हम लोग दो घंटे में इसको कन्वर्ट कर दिए हैं इलेक्ट्रिक में। ये देखिए मोटर है, इसमें कंट्रोलर है और एक्सीलेटर फिक्स करना था। मुझे लगा था कि बहुत ज्यादा समय लगेगा, लेकिन ये मात्र दो घंटे में ही ये असेंबल हो चुका है। अब यहाँ पर टेस्टिंग करने की बारी है, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर मैं इस किट के साथ लिथियम आयन बैटरी लिया रहा था तो और भी ज्यादा बेहतर हो जाता, जो कि मात्र छब्बीस हजार पांच सौ में हो जाता है और उसमें चार्जर भी साथ में मिल जाता है। अगर आपको भी इस तरह का मोटर खरीदना है और इस तरह का कंट्रोलर वगैरह सारा सेट खरीदना है तो आप इस WhatsApp number से खरीद सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में मैं सारा डिटेल दे दूंगा। तो चलिए अब इसको बिना देरी किए चलाते हैं और देखते हैं ये कैसे चल पा रहा है। अभी मेरे पास सब्जी है या कोई ऐसा माल नहीं है जिसे मैं इस पर लाद करके टेस्ट कर सकूं, तो यहाँ पर बच्चे हैं, इनको बेचने चलते हैं, सॉरी टेस्टिंग करने के लिए लेके चलते हैं। चलो आ जाओ बैठे।
आजा आजा आजा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक्सीलेटर ले रहा हूँ, देखते हैं, वन टू थ्री गो। ओ तेरी की, ये देखिए, वाह, इसका साउंड ही नहीं है। और देख सकते हैं कितना ज्यादा मस्त तरीके से चल रहा है। ओ तेरी की, अभी मैं थोड़ा सा एक्सीलेटर एक्सीलेटर लिया हूँ और देख सकते हैं ये कितना मस्त तरीके से चल रहा है। अब चाहे धूप रहे या छांव रहे, हम लोग आराम से इसको ऑपरेट कर सकते हैं। उसको चलाने के लिए मैं अभी हाफ एक्सीलेटर पर ही चला रहा हूँ, क्योंकि मुझे इसे चलाने का एक्सपीरियंस नहीं है। इसका हैंडल अनबैलेंस हो सकता है, इसे चलाने के लिए बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस की जरूरत है। फिर भी मैं यहाँ पर देख सकते हैं बहुत आसानी से चला पा रहा हूँ। तो दोस्तों अभी मैं जा रहा हूँ मार्केट में, और अगर कोई भाड़ा मिल जाएगा तो हम लोग भाड़े कमाएंगे और पैसा ही पैसा होगा। देख सकते हैं, क्योंकि अब मुझे चलाने की जरूरत नहीं है। सबसे अच्छी बात अभी हवा चल रहा है और देखिए ये कितना मस्त तरीके से रामू चला रहा है। धीरे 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 धीरे। इसको तो मैंने मोटराइज तो कर दिया है, इसको अब पैडल मारने की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा समस्या है। अभी देख सकते हैं पूरा बारह बज रहा है, शैडो से एकदम सामने है और इतना ज्यादा धूप लग रहा है कि इससे इस पर बैठ करके और पैसे कमाना आसान नहीं है। दिन में धूप में चलाना आसान नहीं है। मैंने देखा था एक बाइक में छतरी इस तरह से लगाया गया था, वो टेक्निक मैं यहाँ पर अप्लाई कर दूंगा ताकि बैठ करके शैडो में जिसका है वो पैसे दिन भर कमा सकता है। वैसे ये मोटर काफी ज्यादा परफेक्टली वर्क कर रहा है। अगर आपको इस तरह का किट चाहिए या लिथियम बैटरी के साथ किट चाहिए तो नीचे मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या आप यहाँ WhatsApp number से भी कांटेक्ट करके खरीद सकते हैं।